तो welcome guys, नहीं नहीं नमस्ते मित्र ही बोलेंगे, ठीक ना, उतना मॉडर्न नहीं बनना है। देखिए हम बताने जा रहे हैं आज के Semester 2 जो BA का हुआ है एग्जाम, ठीक ना, इसमें general elective semester 2 general elective जिन्होंने रखा है सोशलॉजी यानी समाजशास्त्र, क्या सोशियोलॉजी यानी समाजशास्त्र, उनका मैं पेपर लेके आया हूँ। जी हाँ, यहाँ पे देखिए लिखा है जी यानी कि जनरल इलेक्टिव, यहाँ पे जनरल लिखा है, ठीक, जनरल इलेक्टिव, और यहाँ पे लिखा है यूजी यानी कि अंडर ग्रेजुएट और एसओसी यानी सोशियोलॉजी, ठीक, समाजशास्त्र। पेपर है, किस प्रकार का आता है, कितने क्वेश्चन आते हैं, सारा कुछ जानेंगे डिटेल में। तो आइए देखते हैं। देखिए सबसे पहले बता दूं कि यह जो एग्जाम हुआ है यह हुआ है फरवरी 2021 में। यहाँ पे 20 दिया है, लेकिन आप don't mind कीजिए इसको, आप यहाँ पे 2021 में एग्जाम हुआ है फरवरी महीना में, ठीक। देखिए यहाँ पे समय की बात करें तो आपको एग्जाम में समय दिया जाता है 3 घंटे का। फुल मार्क्स आपके 80 होते हैं, 80 यानी कि 80। आपको सारा कुछ समझ में आएगा दोस्त, तो मैं जिस तरीके से कोशिश करूंगा कि सारा कुछ समझ में आ जाए। देखिए यहाँ पे बताया है कि, कि परीक्षार्थी यथासंभव जहाँ तक संभव हो सके अपने ही शब्दों में आपको आंसर देना है, उत्तर देना है, ठीक। जिस प्रकार समझते हैं, टेढ़ा बांका लंगड़ा सीधा सही, ठीक, जैसा सकते हैं अपने ही शब्दों में उत्तर देना है, किताबी भाषा का प्रयोग ना करें, चीटिंग बिल्कुल ना करें। ठीक है, पहला क्वेश्चन क्या आता है, जनजाति क्या है। मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों पढ़ के सुनाऊंगा। जनजाति क्या है, इसकी विशेषताएं बताएं। What is tribal, ठीक, what is tribe, discuss its characteristics, यानी कि जनजाति क्या होती है। जैसे भारत में जनजातियां होती हैं, अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, तो ये जो जनजातियां हैं ये क्या हैं, इनकी विशेषताएं क्या हैं, बता दीजिए कि ये पिछड़े हुए हैं समाज से काफ़ी, ठीक, इस प्रकार, और इनमें रोजगार के उपलब्ध अच्छे साधन नहीं हैं। देखिए जनजातियों की यही मुख्य समस्या होती है, तो आपको इन सब के बारे में बताना है। यहाँ पे बताया गया है कि किन्हीं 4 प्रश्नों के उत्तर देना है आपके, कितने, किन्हीं 4 प्रश्नों के उत्तर देना है। 80 मार्क्स है, यानी कि आपका प्रत्येक क्वेश्चन 20 मार्क्स का रहेगा, ठीक ना। तो यहाँ पे आपको टोटल 8 क्वेश्चन दिए हैं, किसी 4 को बनाना है। सभी क्वेश्चन मैं पढ़ के सुना देता हूँ। दूसरा क्वेश्चन क्या है, भारत में जनजाति और जाति के संबंध और अंतर की विवेचना कीजिए, कि जनजाति क्या होती है और जाति क्या होती है। तो आप बता दीजिए कि जनजाति एक बड़ा हिस्सा है जबकि जाति एक छोटा हिस्सा है। जाति में जनजाति जो है, जनजातियां एक बड़े समुदाय को कहते हैं और जाति एक छोटे वर्ग होता है। तो आपको मालूम ही होगा बेहतर मुझसे, ठीक ना। इंग्लिश में सुनिए क्या लिखा है इंग्लिश में, discuss the relation and different, और इनके बारे में संबंध भी पूछ रहा है कि इनमें क्या संबंध होता है, ठीक ना। तो ये एक पारिवारिक संबंध के रूप में रहते हैं। Discuss the relation and difference between tribe and caste in India, Bharat में, विदेशों में नहीं। दूसरा हो गया। तीसरा क्वेश्चन, अंत में मैं आपको बहुत अच्छी चीज़ देने वाला हूं, तो वीडियो को मिस मत कीजिएगा, स्किप करके स्किप ना करके देखिएगा, पूरा देखिएगा। देखिए क्या है, यहाँ पे पहले हिंदी को पढ़ते हैं। झारखंड की जनजातियों में गरीबी की मुख्य समस्या की विवेचना कीजिए। इस पर तो मैं दो घंटा लेक्चर दे सकता हूँ। जी हाँ, झारखंड की जनजातियों में गरीबी की मुख्य समस्या की विवेचना कीजिए। तो भाई आप लोग इसे बेहतर रूप से जानते होंगे कि झारखंड की जो जनजाति है ना, वह मुख्य रूप से क्यों गरीब है। झारखंड की क्या, पूरे भारत की जनजातियों की बात की जाए तो वे मुख्य रूप से गरीब है क्योंकि उनके पास रोजगार का साधन नहीं है। पहला क्या है, रोजगार का साधन नहीं है। दूसरा क्या है कि उनके पास उचित शिक्षा नहीं है, एक प्रॉपर जो एजुकेशन नहीं मिल पाता है उनको, ठीक ना। तीसरा दे दीजिए, उनको समाज से काफ़ी वंचित हैं, टेक्नोलॉजी के उतने उनको अवसर नहीं मिल पा रहा है, वे पुराने चीज़ों पे हैं, वे आधुनिकीकरण से के मामले में काफ़ी पीछे हैं। इस प्रकार आप पूरा डिटेल में लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पे इंग्लिश में क्या है, describe the main problem of poverty in tribes of Jharkhand. ठीक, झारखंड में क्योंकि बहुत गरीबी है, झारखंड और बिहार में, विशेष रूप से झारखंड में, इसलिए यहाँ पे दिया गया है। अब देखिए झारखंड, उड़ीसा, बिहार, ये झार मतलब भारत के काफ़ी पिछड़े राज्य माने जाते हैं। चौथा नंबर क्वेश्चन क्या है, बिरसा आंदोलन का झारखंड के जनजातीय समुदाय पर प्रभाव की विवेचना कीजिए। क्या क्या प्रभाव पड़ा था झारखंड के समुदाय का बिरसा आंदोलन जो हुआ था, ठीक, बिरसा मुंडा जो झारखंड के नहीं भारत के स्वतंत्रता सेनानी थे, झारखंड में इनका जन्म हुआ था, शायद सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में जन्म हुआ था, मुझे एग्जैक्ट डेट नहीं मालूम है, इसके लिए मैं सॉरी चाहता हूँ आपसे। देखिए इंग्लिश में क्या है, discuss Birsa movement and its impact on tribal community in Jharkhand. ठीक, कि उनकी जनजातियों पर क्या प्रभाव पड़ा, इन्होंने पूरी जोश लगा दी थी, आप तो मालूम ही होगा। देखिए फाइव नंबर क्वेश्चन क्या है, जनजातीय समाजों में जीवन साथी चुनने के विभिन्न तरीका क्या है, विवेचना कीजिए। देखिए जो जनजातीय समाज है, ठीक, उनमें जीवन साथी चुनने के तरीका क्या है कि बता दीजिए कि वे अपने ही कास्ट से विवाह करते हैं और उनमें पार, पुरानी परंपराएं चली आ रही हैं, मर्यादाएं चली आ रही हैं, उन सब के बारे में डिस्कस कर देना है। What are the various ways of acquiring marriage acquiring mates in tribal society, ठीक ना, डिस्कस। आपकी इसके बारे में पूरा का पूरा अढ़ाई तीन पेज लिख देना, तीन पेज से कम लिखना ही नहीं है। अब देखिए यहाँ पे छः नंबर क्वेश्चन क्या आता है, झारखंड के उरांव जनजाति के सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक, यहाँ पे तीन क्वेश्चन छिपे हैं, सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक, ठीक ना, इनके बारे में जीवन की चर्चा करना है कि झारखंड की जो उरांव जनजाति है उनकी सामाजिक स्थिति कैसी है, धार्मिक स्थिति कैसी है और आर्थिक स्थिति कैसी है, ठीक ना। Discuss the social, economic and religious life of Oraon tribe of Jharkhand, ठीक, यानी कि इन चीज, तीनों चीज़ों के बारे में आपको बताना है कि सामाजिक स्थिति कैसी है, वे कैसे घर में रहते हैं, उनका इनकम कितना होता है, कैसा होता है और इनकम के क्या स्रोत हैं, धार्मिक नीति कैसा है, बता दीजिए। वे संथाल को माना करते हैं, ठीक ना, सरना धर्म माना करते हैं, सारा कुछ तो आप जानते ही होंगे, मुझसे बेहतर जानते होंगे, मुझे तो इतना मालूम है। देखिए सातवां नंबर क्वेश्चन क्या है, जनजातीय परिवार में होने वाले परिवर्तन का उल्लेख करें कि जनजातीय परिवार में क्या परिवर्तन हो रहा है। Discuss the changes taking place in the tribal family, ठीक। तो बता दीजिए कि इनकी जो जनजातियां हैं अब ये आधुनिकीकरण की ओर बढ़ रही हैं, शिक्षा में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही हैं, देश के ऊंचे ऊंचे ओहदों पर ये आसीन हो रहे हैं। तो इस प्रकार आपको उल्लेख करना है। नंबर एट में देखिए, फिर भी अभी काफ़ी पिछड़ा है जनजाति लोग, ठीक ना, हम भी उनमें से एक हैं। निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणियाँ लिखने हैं, शॉर्ट नोट्स देने हैं आपको किन्हीं दो पर। Write short notes on any two of the following, किसी दो पर। क्रय विवाह क्या होता है आपको मालूम ही होगा कि पैसा लेकर विवाह किया जाता है, क्रय विवाह, ठीक ना, मैरिज बाय परचेज, आप ये लिख सकते हैं, या फिर ये लिख सकते हैं कि निकटाभिगमन, इंसेस्ट क्या होता है, ठीक ना, इंसेस्ट क्या होता है, निकटाभिगमन, ये तो मुझे मालूम नहीं, क्रय विवाह मालूम है। टाना भगत आंदोलन क्या होता है, मैंने इसके बारे में कभी पढ़ा नहीं है दोस्त, ठीक ना, इसलिए मैं जिस जो जानता हूँ वही बताऊंगा। टाना भगत आंदोलन क्या होता है, तो यह एक काफ़ी फेमस आंदोलन था जनजातियों का, तो इसके बारे में आपको मालूम ही होगा, टाना भगत मोमेंट। उसके बाद टाबू के बारे में आप जानते ही होंगे, यह भी काफ़ी फेमस है। तो इन में से आठों में से किसी दो पर ही लिखना है। अगर आप एट नंबर क्वेश्चन बनाते हैं तो इसमें आपको लिखना होगा, ठीक, दो लिखने होंगे। और अगर आप वन टू सेवन के बीच बनाते हैं तो केवल चार क्वेश्चन ही आपको जवाब देने हैं। प्रत्येक क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स का है, बीस मार्क्स का। आपको उत्तर हो सके तो तीन पेज में दीजिएगा। तीन पेज यानी कि हम बोल सकें तो साढ़े तीन सौ शब्दों में, तीन सौ पचास शब्दों में, ठीक ना, थ्री फिफ्टी वर्ड्स में अगर आप इसका उत्तर लिखते हैं वर्ड्स में इतने, तो आपको बीस में से पंद्रह से अठारह मार्क्स मिल जाएंगे पक्का, हम एकदम श्योर बोलता रहा हूँ। अच्छे राइटिंग के साथ अगर आप एकदम सही तरीके से लिखते हैं तो पंद्रह से अठारह मार्क्स आपके मिल जाएंगे। इस प्रकार हो गया सोशियोलॉजी का। और सोशियोलॉजी समाजशास्त्र काफ़ी अच्छा होता है। अब देखिए यहाँ पे मैं आपको एक अच्छा सा दिया हूँ, पढ़ लीजिए और इसके बाद एंजॉय कीजिए। और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मैं जब भी वीडियो लाता हूँ ना तो पूरे डिटेल में बात करता हूँ, ताकि कोई आपकी शक की गुंजाइश ना रहे आप में। तो बाय, पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए। तब तक के लिए बाय, फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ।